नमस्कार, मैं आशुतोष। शाम के पाँच बज चुके हैं और जो पिछले एक महीने से लगातार जो Uttar Pradesh में चुनाव हो रहे हैं, सात चरण में चुनाव हुए और बहुत एंटिसिपेशन है, लोग हर कुछ जानना चाह रहा है कि यूपी में क्या होने वाला है, बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं, हर पार्टी मेजरली लड़ाई समाजवादी और बीजेपी के बीच ही नजर आ रही है। और जो हम घूम रहे थे लगातार, जो तीन बार हमने, मैंने खुद यात्रा की Uttar Pradesh की, पश्चिमी Uttar Pradesh की और जिलों की, पूर्वांचल की, गाजीपुर की, जो स्थिति है वो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जो हमारा क्लेम है कि कौन सी पार्टी की सरकार होगी, किसकी सत्ता आ सकती है, किस पार्टी को कितनी सीटें आ सकती है, वो मैं बताऊंगा और उसके पीछे एक कारण बता दूंगा। आ, आपको सबसे पहले बता दें, बीजेपी जिस तरीके सरकार में है, तीन सौ पच्चीस सीटें अपने गठबंधन के साथ वो दो हज़ार सत्रह में आई थी और समाजवादी पार्टी अपने आप को जो पूर्ण बहुमत से सीधे आपको पैंतालीस छियालीस सीटों पर पहुंच गई थी, तो एक बहुत बड़ा लॉस था, डेढ़ सौ से ज़्यादा सीटों का लॉस था। और bsp बहन मायावती जी अपने वोट परसेंटेज रिटेन रख पाई थी दो हज़ार सत्रह में, लेकिन सीट्स में कन्वर्ट नहीं कर पाई थी। हालांकि पिछली बार समाजवादी और कांग्रेस से गठबंधन था, लेकिन उसका आ, उस तरीके से रिजल्ट ना समाजवादी पार्टी को मिल पाया ना कांग्रेस को मिल पाया, और कांग्रेस केवल नौ सीटों के साथ दो हज़ार सत्रह में आपको वो भी समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन में आ पाई, आ, उतनी सीटें आ पाई। अब प्रियंका गांधी ने पूरा एक तरीके से आ, अपने कंधे पे पूरा चुनाव ले लिया और akhilesh yadav को अब पिछली बारी परिवार से जो उनकी अदावतें थी, जो लड़ाई थी, जो कि मुलायम सिंह यादव वर्सेस चल रहा था, वो इस बार नहीं है कि आ, आपको अखिलेश चाचा भतीजे का रार, रार है, वो लड़ाई है, वो नहीं चल रहा था। बहुत सारी स्टोरीज थी दो हज़ार सत्रह में, बहुत सारी घटनाएं थी, वो इस बार नहीं है। राष्ट्रवाद नहीं है, बीजेपी जिस पर चुनाव लड़ रही थी, शमशान कब्रिस्तान नहीं हो पाया इस बार। तो एकदम अलग चुनाव है दो हज़ार सत्रह से अलग, और रिजल्ट, रिजल्ट भी बहुत अलग आ सकता है, क्योंकि यूपी का चुनाव ऐसे ही आ, क्लेम कर देना किसको कितनी सीटें आ जाएंगी इतना आसान है नहीं, क्योंकि इस बार जो इलेक्शन है बहुत यूनिक इलेक्शन है। एंटी इनकम्बेंसी भी वैसी नहीं योगी के खिलाफ, योगी की सरकार से कुछ मुद्दों को लेकर लोगों में नाखुशी है, लेकिन बहुत सारी ऐसी भी चीज़ें हैं जिसके कारण लोग योगी को पसंद कर रहे हैं, वापस बुलाना चाहते हैं। और बहुत सारी बिरादरियां के जो वोट, क्योंकि देखिए कास्ट इक्वेशन तो है, वोट पॉपुलेशन, वोट परसेंटेज इधर फ्लिक करेगा, इधर फ्लिक करेगा, वो तो इफेक्ट करेगा ही। वो यूपी के बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में आपको आसान मिले, जहाँ जाट मजबूत है, जहाँ गुजर मजबूत है, जहाँ आपको, आपको यादव मजबूत है, जहाँ आपको राजभर मजबूत है, वो अपने तरीके से काम करते हैं। जहाँ मौर्य मजबूत है वो तो अपने तरीके से काम करेंगे, तो वो उनका अपना मल्लाह जहाँ मजबूत है तो वो अपने तरीके से काम करेंगे। अगर वो कास्ट पे जा रहे हैं, अपने लीडर्स को देख रहे हैं, या बीजेपी के साथ रिटेन कर रहे हैं, या समाजवादी में आना है, वाल्मीकि बिरादरी कैसे देख रही है, ये सब बहुत सारे क्वेश्चन है, बहुत बड़े क्वेश्चन है और बहुत आ, ऐसे क्वेश्चन जिनका आंसर होना चाहिए। तो आपको सबसे पहले बता दें कि बीजेपी लूज तो करेगी, कितनी सीटें लूज कर रही हैं ये बड़ा सवाल है। समाजवादी पार्टी गेन करेगी, कितनी गेन करेगी ये बड़ा सवाल है। bsp कौन सी सीटें जीतेंगी, क्योंकि उनका उस तरीके से प्रचार नहीं दिखा, और क्या प्रियंका गांधी का कोई बड़ा असर मिलेगा, ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आपको यूपी चुनाव के शुरुआती दौर आपको याद होंगे, जिस तरीके से नॉन यादव ओबीसी लीडर्स जो थे वो बीजेपी से निकलकर समाजवादी पार्टी जा रहे थे और बहुत बड़ा असर माना जा रहा था। बहुत लोग मान रहे थे बीजेपी में भगदड़ मच गई है और हालांकि दोनों तरफ के लोग इधर उधर हुए, लेकिन जो योगी के हिसाब से जो मिजाज बन रहा है कि योगी की सरकार आएगी कि नहीं आएगी, योगी एंड अमित शाह का इशू है कि नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो उसको लेकर एक क्लैरिटी बता दें कि बीजेपी कमज़ोर हो रही है और बीजेपी क्या उस स्तर पे कमज़ोर हो रही है कि सरकार नहीं बना पाएगी, ये एक अच्छा बड़ा क्वेश्चन है। समाजवादी पार्टी उतने स्तर पे मजबूत हो रही है कि वो अकेले सरकार बना लेगी, ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन है। और क्या bsp का कोई बड़ा रोल हो सकता है आपको इस आने वाली सरकार में, क्योंकि अगर थोड़ा सा इक्वेशन बिगड़ा दोनों तरफ से तो ये स्थिति आ सकती है, वो आपको देखने को मिल सकता है। तो सबसे पहले आपको बता दें, जो हमारे तरफ से क्लेम है, हमारी ऑर्गेनाइजेशन एक्सिस 24 और साथ में जो हमारी एक पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन Domni Digital जो रिसर्च पर काम करती है, हमारे एंड से जो प्राइमरी रिसर्चेज हैं, वो डेटाज हैं, वो लगभग आने शुरू हो गए हैं। हम लोग उस पर काम कर रहे थे, वो आपकी स्क्रीन पर लग जाएगा। मेरे पास पहुंच गए हैं हमारी ग्राफिक टीम से कि आपको देख सकते हैं हमारे पास डेटाज आने शुरू हो गए हैं। तो आपको सबसे पहले बता दें, हम वोट परसेंटेज की बात कर लें। बीजेपी को जहां पिछली बार 39% वोट्स आए थे, इस बार बीजेपी को डिक्लाइन इन वोट परसेंटेज मिलेगा आपको 31 टू 33%, यानी एक तरीके से 8% का शार्प डिक्लाइन आपको देखा जा सकता है बीजेपी के वोट परसेंट में। और मोस्ट प्रोबेबली ये पहले चरण और सातवें चरण के जो क्षेत्र है वहां पर ज़्यादा डिक्लाइन मिलेगा, जहां आपको गाजीपुर वाजीपुर का क्षेत्र है, जहां राजभर कम्युनिटी है और जहां आपको जाट कम्युनिटी पश्चिम Uttar Pradesh में, वहां आपको ज़्यादा डिक्लाइन देखने को मिलेगा। दूसरा है समाजवादी पार्टी, 21% वोट आया था। समाजवादी पार्टी पार्टी इस बार 6 से 10%, 27 से 30% के बीच में वोट आ सकता है। ये हमारे Domni Digital, Domni प्रेडिक्ट्स जो है वो कर रही है विद एक्सिस 24, तो वो है। और तीसरा आपको बता दें, जो bsp है वो पिछली बार 23% लाई थी, लेकिन इस बार उसके कुछ परसेंटेज घट भी सकते हैं और बढ़ भी सकते हैं। वो देखने वाली बात होगी आज़ाद समाज पार्टी का रोल कैसा रहा है, क्योंकि मायावती जी बीजेपी के खिलाफ उतना बोल नहीं पाई, तो उनका अपना जाटव समाज है उनके साथ जो खड़ा रहता है वो कहीं हट ना जाए कुछ परसेंटेज, तो वो है 20 से 25 परसेंटेज, और ये अलग अलग तरह से फ्लक्चुएट करेगा। कांग्रेस को 3 से 7% वोट आ सकते हैं, अगर कोई जादूगरी हो जाए किसी क्षेत्र में हो जाए, वो देखने की बात है। ये हमारा क्लेम है। और अदर्स जैसे एमआईएम है और अलग तरीके से चुनाव लड़ रही है, और ऐसे भी दावे हैं कि एमआईएम एक या दो सीटें जीत सकती है Uttar Pradesh में, उसका भी खाता खुल सकता है। आ, आपको बता दें, जो हमारी तरफ से क्लेम है, सबसे इंपॉर्टेंट क्लेम, सबसे इंपॉर्टेंट नंबर, बीजेपी को 190 से 230 सीटें आ सकती है। 190 में सरकार अकेले बीजेपी नहीं बनाएगी, जो उनका गठबंधन है वो सरकार नहीं बनाएगा, और 230 में आ, कुछ भी हो सकता है। 190 टू 230 इंपॉर्टेंट है। और समाजवादी पार्टी 140 से 180 के बीच में कहीं ड्राइव कर सकती है। अगर राजभर समाज, मौर्य समाज, मल्लाह समाज, जाटों का पूरा कम्युनिटी अगर फ्लक्चुएट कर गई, क्योंकि जो हमें लग रहा है क्योंकि जाट्स ने बहुत स्मार्टली प्ले किया, टैक्टिकल वोट्स दिए हैं, वो वहाँ पर जहाँ जहाँ आरएलडी कैंडिडेट्स थे उन्होंने आरएलडी को पुश किया है, जहाँ जहाँ समाजवादी कैंडिडेट्स थे उन्होंने समाजवादी को वोट उस तरीके से नहीं दिया, उन्होंने बीजेपी को वोट दिया है पश्चिम Uttar Pradesh में। वही राजभर कम्युनिटी को देखना है, क्या राजभर के साथ पीछे बैठे बैठे वो समाजवादी पार्टी में पूरा वोट शिफ्ट हुआ है, मल्ला वोट्स क्या वो पूरे शिफ्ट हुए हैं समाजवादी पार्टी में, वो सब देखने वाली बात है। bsp को हम लोग इस बार 15 से 30 सीट्स दे रहे हैं और जो कांग्रेस है वो 10 से आपको 20 सीटों के बीच में आएगी। तो ये हमारा एक क्लेम है। और अदर्स पे हम 0 टू 4 मान रहे हैं कि आपको हो सकता है एमआईएम एक दो सीटें और एक दो निर्दलीय कैंडिडेट है जिन्हें पार्टी से टिकट नहीं मिला है, वो कुछ मैजिक कर सकते हैं, वो आपको देखने की आपको मिलेगा। और ये हमारा क्लेम है, प्राइमरी क्लेम है और हम रेगुलर क्लेम करते रहेंगे। जैसे जैसे हमारे Domni Digital जो डोमनी प्रेडिक्ट है एक्सिस 24 के साथ, उसके साथ हमारे पास कोई और डेटा आता है तो हम आपसे जरूर साझा करेंगे। लगातार Uttar Pradesh के चुनाव से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल एक्सिस 24 को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद, नमस्ते।